ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धर मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल ये राशी फले 24 जनवरी 2022 सोम बार का दिन है माग महा के कृष्ण पक्षकी सब्तमीती थी है हस्त नामक नक्षत्र होगा तथा कण्या राशी में चंद्रमा बिद्धिमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पूर दिशा में रहेंगे इसलिए पूर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पूर्दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो दरपन में अपना चेहरा देख करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह साड़े साथ बजे से शुरू होकर के नो बजे तक रहेगा हलाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर का नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थान उपर माना जाता है और कई स्थान उपर नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के लिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूर्य देव जो की मकर राशी में, वहीं चंद्रमा जो की कन्य राशी में, मंगल ग्रह धनु राशी में, बुद्ध ग्रह मकर राशी में, देव गुरु ब्रहस्पती जो की कुम्ब राशी में, शुक्र ग्रह प्रगती के भी उत्तमा उसर इनको प्राप्त हो सकते हैं नया पद नया मुकाम नया काम इनका शुरू हो सकता है करिक्षितर में एक नया पन भी इनको महसूस होगा गुल मिलाकर के साथ राशी वालों के लिए दिन सबसे विशेश साबित होगा अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का दिन इक राशी भल बताने जा रहे हैं हमारे इस गर्णवर्दक फीडियो को अन्ति तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी ही पिछले कुछ समय से किसी के साथ चल रहे हैं खराप संबंदों में सुधार आएगा घर की सुक्स्विधाओं संबंदी कारियों में आपका विशेष योगदान रहेगा इस समय आर्थिक इस्तिती उचित बनी रहेगी भविश्य संबंदी निवेश के लिए समय और दिन उत्तम है संतान से संबंदित कुछ कारियों में आपका धन खर्च होगा खर्च की अधिक्टा हो सकती है अपनी भावगता जैसे स्वभाव पर नियंत्र रखे अन्यता कुछ लोग आपका गलत फाइदा उठा सकते हैं दो पहर के पश्चाट ग्रहस्तितियां कुछ विप्रित होगी तथा मन में कुछ नकारत्म विचार भी आएंगे जो आपको परिशान करेंगे इस समय अपने व्यवसाय में सिर्फ वर्तमान गतीविधियों पर आपको ध्यान देना चाहिए महनत और लगन से कारी किया गया तो आपको निश्चय ही लाप प्रसिद्ध होगा और उपाय के रूप में छत के ऊपर पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की इस समय कुछ धार्मिक, सामाजिक था, अन्य, कारियों के प्रती आपका विशेस योगदान रहेगा आपको एक नई पहचान प्राप्त होगी किसी पारिवारिक मुद्धे में भी आपकी विशेस उपस्तिती रहेगी इस समय परिश्चितियों में सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा समय का सदुप्योग आपको करना चाहिए ध्यान रखे कि किसी नजदी की रिस्तिदार की वज़े से धन हानी संभाव होगी लें देन करते समय लापरवाही बिलकुल न करे घर के बुजुर्गों के स्वास्त का विशेज ध्यान रखे यह समय किसी भी यात्रा करने के लिए उचित नहीं है करिक्षत्र में आई के साधनों में ब्रद्धी होगी इसके सांथी खर्च भी आपके बढ़ सकते हैं अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आपका अधिक्तम समय अपने व्यक्तितों को और अधिक बहतर बनाने में व्यतित होगा विध्यारतियों को विध्या या सिक्षा के अनुरूप कोई न कोई नोकरी मिलने से उनकी चिंताएं दूर हो जाएगी धार मकार्म तथा अध्यात में गती विध्यों में आपकी रूची बढ़ेगी इस समय धन के लेंदन संबंदी कोई नुकसान होने की स्तितियां बन रहे है जिसकी वज़ा से स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा आपकी अधिकार पूर्ण वानी दूसरों को नाराज कर सकती है अपने स्वभाव को सहज वा नरम बना करके आपको रखना चाहिए आज कोई भी नया काम शुरू न करे तो ही बेतर है क्योंकि इस समय कोई भी महत्वपुर्ण इनरने गलत होने की वज़ा से नुकसान हो सकता है बेतर होगा कि वर्तमान परिसितियों पर ध्यान दे नुकरी पिशा वेक्तियों को काम की अधिकता की वज़े से और टाइम भी करना पड़ेगा उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका बाडामी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज परिवार के साथ साथ आप कोई ऐसा काम भी करेंगे जैसे आपको आगे चल करके फाइदा होगा खरिदधारी होगी समय अच्छे से वितित होगा सभी सदस्यों के बीच हास परिहास तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा परिवारत था व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बना कर रखेंगे व्यस्तता के बावजूद सभी कार्य सहज तरीके से पूरे हो जाएंगे परंतु अपने विरोधियों की गटी विजियों को नजर अंदाज न करे आप किसी शड्यंत्र या गलत फेमी के शिकार भी हो सकते हैं किसी रिस्तदार या मित्र से कुछ कहा सुनी हो सकती है मन आपका व्यतित हो सकता है उपाई के रूप में भोजन के बाद मीथी वस्तु खाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की आपका प्रभावस्वाली तथा महत्वपूर्ण लोगों के बीच में कुछ समय व्यतीत करना आपके आत्मबलव कारिक्षमता में और अधिक व्रद्धी करेगा आपकी वानी दूसरों के ऊपर एक छाप छोड़ेगी सामाजिक शत्र में आपके संपर्क का दाइरा बढ़ेगा कभी कभी ऐसा प्रतीत होगा कि भाग्या आपका सांत नहीं दे रहा है जिसकी वज़े से आपके आत्मश्वास में कुछ कमी आ सकती है परंतु मनन करे कि आपको मैसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है लाभ के सुरोत कुछ कम रहेंगे मशीनरी खनपान से संबंदित व्यवसाय में बहतर आपको फाइदा होने का योग बन रहा है उपाई के रूप में घर के मंदिर में पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आपके उत्तम व्यक्तित तथा प्रभाव साली वानी के प्रभाव से सामाजिक और पारिवारिक शेत्र में आपका रुत्बा बढ़ेगा आपका सम्मान बढ़ेगा, आपके कुछ महत्वपूर्ण लोगों से संपर्क घनिष्ट होंगे, दोस्तों तथा रिस्तेदारों के साथ मेल मिलाप से खुशी आपको महसूस होगी, अपने आपको तरो ताजा आप महसूस करेंगे, कुछ व्यक्तिकत कारियों के साथ साथ, प पलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की दिन की शुरवात बहुत ही सुखद रहेगी आपके सभी सोचे समझे काम शांति पूर्ण तरीके से निपड जाएंगे तथा आपका विन नामी का आरोब भी लग सकता है इसलिए इस समय बहुती समझदारी से काम लेने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा पर आपको अमल करना चाहिए आज अपनी उर्जा सकारत्मक कारियों में लगाएं धनलाब होगा रुका हुआ पैसा भी आपको प्राप् अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासेगी बच्चों के भविष्य को लेकर कुछ योजनाएं बनेगी तथा निवेश संबंदी कारियों में आपकी दिल चस्पी रहेगी दिल की बजाए दिमाग से काम करें हिम्मत और साहस के बल पर असंभाव कारी भी आसानी से संभाव हो सकती है कोई भी बाहरी व्यक्ति आपकी भावनाओं का गलत फाइदा उठा सकता है इस समय अत्याधिक सचेत रहने की आपके लिए आउशकता होगी और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि एक इलाइची आप खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई सावित ह आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आर्थी की सिती बहतर रहेगी रुका हुआ या उधार दिया पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी तथा अपनी व्यभार कुशलता द्वारा किसी भी प्रका नहो सकते हैं ऐसे विचारों से आपको दूरी बना करके रखना चाहिए उपाई के रूप में लाल कुंकुम का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबिथ ہوगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं मकर आप अपनी योजना किसी भी प्रकार से जो है किसी के सामने प्रगट न करे गुप्त उसको रखना चाहिए योजना को क्रियानवित करने से पहले एक बार पुना उस पर सोच विचार अविश्य कर ले तथा आपको कहीं से कोई सुखत समाचार प्राप्त होगा जिससे घर पर भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की आज हास पर यहास तथा मनोरंजन संबंधी कारियों में आपका समय व्यर्टीत होने से स्वयम को हलका फुलका और उर्जावान महसूस करेंगे घर की जर्वत संबं और उपाई के रूप में देवी जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुपलताई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हारा होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपको अपनी छुपी हुई प्रतिभा वक् प्रतिभा प्रतिभा वक्ष्मी जी को पिला फूल चड़ाना आपके लिए शुपलताई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा तो मित्रों यहां बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भाग भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंड करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइ यदिक रशक्न सदर दर्निवात